नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे कि NDA के तैयारी कैसे करें। जी हाँ, NDA फर्स्ट 2020 का एग्ज़ाम 19 अप्रैल को होने जा रहा है और इसके लिए बहुत ही कम वक्त है, बहुत ही कम समय बचा हुआ है रिवीजन के लिए, प्रैक्टिस के लिए। तो इसकी तैयारी कैसे करें, इन सभी सवालों का जवाब हम आपको देंगे दो वीडियो में। पहला वीडियो में देंगे पेपर फर्स्ट की तैयारी कैसे करें और दूसरे वीडियो में देंगे NDA के पेपर सेकेंड का तैयारी कैसे करें। चलिए, NDA के पेपर फर्स्ट का तैयारी कैसे करें, इनकी जानकारी हम आपको आज देते हैं, उनकी टिप्स हम आपको देते हैं, सजेशन देते हैं। और सबसे टफ जो होता है वो NDA का फ़र्स्ट पेपर ही होता है। पता है क्यों? क्योंकि NDA का फ़र्स्ट पेपर जो होगा वो Mathematics का होगा। इसमें 120 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। आपके पास टोटल टाइम जो दिया जाएगा 150 मिनट्स दिया जाएगा। ऐसा देखा जाए तो आपके पास जो टाइमिंग है वो सफिशिएंट है, कम तो मुझे नहीं लग रहा है। कुछ क्वेश्चंस होंगे जहां पे टाइम टेकिंग ज़्यादा होगा, लगभग आपका दो मिनट लग जाए तो कोई बात नहीं, हम 120 क्वेश्चन ना करके है ना 80-90 क्वेश्चन ही करें। अब सवाल ये उठता है कि 80-90 क्वेश्चन कैसे किया जाए, क्योंकि वक्त तो बहुत कम है। बिल्कुल मत घबराएं, क्योंकि हम आपको जो सजेशन दे रहे हैं ये सजेशन आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा। सबसे पहले आप ध्यान रखें कि यदि आपके पास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में मैथ रहा है तो आपका जो अभी का प्रिपरेशन का स्ट्रेटजी होगा बिल्कुल डिफरेंस होगा। और यदि आपके पास इलेवेंथ में और ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं रहा है, आपके पास नहीं था, तो आपका प्रिपरेशन और स्ट्रेटजी बिल्कुल डिफरेंस होगा। सबसे पहले हम बताते हैं कि यदि आपके पास मैथ्स है और मैथ्स था आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, तो अभी क्या करना चाहिए। सबसे पहले आप ये काम करें, यदि आपके पास इलेवेंथ ट्वेल्थ में मैथ है और मैथ था तो आप ब्रीफ रिवीजन करें फार्मूले का, बेसिक कॉन्सेप्ट का। जब फार्मूले का रिवीजन हो जाए तो आप एनसीईआरटी बुक को फॉलो करें। एनसीईआरटी के साथ साथ एनसीईआरटी एग्जाम्पलर एक बुक आता है, ये दोनों बुक को एक एक क्वेश्चन दोबारा लगाएं। कैसे लगाएं ये हम आपको बताते हैं। अराउंड थर्टी टॉपिक्स होते हैं और ये थर्टी टॉपिक को थर्टी डेज में कंप्लीट किया जा सकता है।
कैसे किया जा सकता है ये देखें। आप टारगेट रखें कि एक दिन में एक टॉपिक कंप्लीट करना है हमें। यदि एक दिन में एक टॉपिक कंप्लीट करते हैं तो एनसीईआरटी के बुक साथ ही साथ एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर, ये दोनों का एक एक प्रॉब्लम सॉल्व करें। एक एक प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो हो सकता है कि आप कुछ प्रॉब्लम में फंस जाएं, हो सकता है कि कुछ प्रॉब्लम आपको समझ में ना आए, तो बिल्कुल मत घबराएं, बट ध्यान जरूर रखें कि प्रॉब्लम तो मुझे सॉल्व करना ही है। तो आप अपने फ्रेंड का सपोर्ट लें, या हो सकता है अभी आपके पास फैकल्टी अवेलेबल हैं तो फैकल्टी का सपोर्ट लें। और यदि आपके पास ये दोनों अवेलेबल नहीं हैं तो भी ना घबराएं, एक ऐसी सॉल्यूशन है जो आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा, वो है यूट्यूब। यूट्यूब पे आप जिस टॉपिक में प्रॉब्लम हो रहा है उस टॉपिक का नाम सर्च करें, उसकी सॉल्यूशन ज़रूर आपको मिलेगा और वो आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल होगा। आप इस यूट्यूब के सॉल्यूशन को देखें, एक्सप्लेनेशन को देखें और उससे प्रैक्टिस करें। तो इस तरह से सबसे पहले जो भी टॉपिक एक दिन में आप पढ़ रहे हैं उसे 100% कंप्लीट कीजिए। जब 100% कंप्लीट हो जाए, यानी उसका एक एक प्रॉब्लम कंप्लीट हो गया है, तो आप उसको एक टेस्ट लें। वो टेस्ट कैसे लेंगे, आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि जो टॉपिक आपने पढ़ा है, स्टडी किया है, क्या वो सही है। यदि सही है तो उसको एक टेस्ट लें। ये टेस्ट टॉपिक वाइज होगा। टॉपिक वाइज टेस्ट दो तरह से दे सकते हैं। पहला, आप प्रीवियस ईयर ले सकते हैं मार्केट से, topic wise previous year market में अवेलेबल है। यदि ये दोनों बना लिए हैं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप सॉल्व कर लें। यदि ये नहीं अवेलेबल है तो एंड्रॉयड फ़ोन आपके पास होगा, आप गूगल प्ले में जाएं, Tara Institute का NDA ऐप डाउनलोड करें, उसमें सभी टॉपिक का टेस्ट दिया गया है जिसमें 30 क्वेश्चन 30 मिनट्स दिया गया है। यदि आप ये 30 मिनट्स में 15 क्वेश्चन यानी 50% क्वेश्चन कर लेते हैं तो यकीनन मानिए आप बहुत अच्छे हैं एग्जाम के लिए और एग्जाम बहुत अच्छा प्रिपरेशन है आपका NDA के फ़र्स्ट पेपर के लिए। यदि नहीं होता है तो फिर दोबारा रिवीजन करिए और उसे प्रैक्टिस कीजिए, बार बार देखिए, बट प्रॉब्लम और बेसिक कॉन्सेप्ट पे ध्यान जरूर रखें। अगर आपको ये 50% क्वेश्चन नहीं आ रहा है, इसका मतलब बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छा नहीं है, तो बेसिक कॉन्सेप्ट को दोबारा एक बार देखें, बेसिक कॉन्सेप्ट को अच्छा करें और उसकी प्रैक्टिस करें।
इस तरह से देखेंगे तो आपको 30 डेज में 30 टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, प्रेशर भी नहीं रहेगा और देखते ही देखते वो टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा और बहुत अच्छे से होगा। टेस्ट भी साथ में साथ देते चाहिए। प्रीवियस ईयर का आप टॉपिक वाइज सॉल्यूशन जरूर लगाएं, तो इससे आपको ये अंदाज़ा लगेगा कि क्वेश्चन इस टॉपिक से कैसे पूछे जाते हैं। ये तो रहा उन बच्चे के लिए जिनके पास Mathematics था, जिनके पास मैथ नहीं है वो कैसे तैयारी करें। तो बिल्कुल मत घबराइए आप, क्योंकि ये जो पेपर होने जा रहा है ये विदाउट मैथ तो होगा नहीं, मैथ्स का लेवल ठीक ठाक होता है। तो आप इसके लिए क्या करें कि कुछ ही टॉपिक का प्रैक्टिस करें, क्योंकि पूरी 100% टॉपिक यानी 30 टॉपिक अराउंड जो है वो पढ़ना बड़ा मुश्किल होगा आपके लिए। और मुश्किल तो नहीं होगा, बट अगर पढ़ भी लेते हैं, स्टडी भी कर लेते हैं, तो उसको मेंटेन करना बड़ा मुश्किल होगा कम समय में। तो कुछ ही टॉपिक आप पढ़िए, बट उसको मेंटेन करिए और ऐसा सोच के पढ़िए, ऐसा सोच के स्टडी करिए कि जो टॉपिक हम स्टडी कर रहे हैं उस टॉपिक का क्वेश्चन किसी भी तरह का आ जाए NDA में, हम उसे सॉल्व कर सकते हैं। ऐसा क्या-क्या टॉपिक है, कुछ टॉपिक का हम नाम बताते हैं। यदि इन टॉपिक को आप कर लेते हैं तो यकीनन मानिए आप NDA निकाल सकते हैं। जैसे टॉपिक आप नोट कर सकते हैं, पहला टॉपिक देखिए प्रोबेबिलिटी, इससे भी क्वेश्चन अच्छे खासे पूछे जाते हैं। दूसरा टॉपिक है परमुटेशन कॉम्बिनेशन, ये टॉपिक भी बहुत इजी है, फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन इससे भी पूछे जाते हैं, ये ज़्यादा टफ नहीं है, इसे आप कर सकते हैं। थर्ड टॉपिक है set, set relation and function. यदि इन टॉपिक को देखते हैं तो ये टॉपिक बहुत ही आप कर सकते हैं, यदि आप थोड़ा सा मेहनत करें तो ये टॉपिक भी आपके लिए इजी होगा, सेट फंक्शन एंड रिलेशन। इसके बाद कुछ अलजेब्रा का टॉपिक आप देखिए, जैसे A P, J P, arithmetic progression, geometric progression, ठीक है, ये टॉपिक आप कर सकते हैं क्योंकि ज़्यादा टफ नहीं होता है, फार्मूले बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं और एनसीईआरटी के बुक को ही सॉल्व करें आप, एनसीईआरटी बुक के साथ साथ एग्जाम। तो प्रीवियस ईयर का जो टॉपिक वाइज क्वेश्चन दिए गए हैं बुक में, ये अवेलेबल है आपको, टॉपिक वाइज क्वेश्चन अवेलेबल है मार्केट में, बुक टॉपिक वाइज क्वेश्चंस का मार्केट में बुक अवेलेबल है, आप उससे खरीदें और उससे प्रैक्टिस करें। यानी 30 टॉपिक्स में से यदि आप 15 टॉपिक्स, 15 टॉपिक का ही कंप्लीट करिए, यानी 60 क्वेश्चन को आप टारगेट लेकर चलते हैं और एक्यूरेसी मेंटेन करते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आप 40 टू 50 क्वेश्चन जरूर सॉल्व कर लेंगे इन सब टॉपिक से।
आप 40 टू 50 क्वेश्चंस करते हैं तो आपका नेगेटिव मार्क्स काट के आराम से 30 क्वेश्चन मिल सकता है। यदि 30 होता है तो आप बिल्कुल क्वालिफाइंग हैं, ज़रा भी ना घबराएं और सेकेंड पेपर आपके लिए ईजी होगा। तो इस तरह से जो हम आपको टिप्स दिए कि अगर आपका मैथ है तो कैसे करना चाहिए और विदाउट मैथ के स्टूडेंट को प्रिपरेशन कैसे करना चाहिए, दोनों के लिए स्ट्रेटजी दोनों का डिफरेंट होगा। लेकिन एक स्ट्रेटजी दोनों के लिए सेम होगा, वो है previous year. Previous year at least exam के टेन डेज पहले से स्टार्ट करें, अभी बिल्कुल नहीं करें। अभी आप टॉपिक वाइज ही प्रैक्टिस करें, टॉपिक वाइज ही सब कुछ देखें। एग्जाम के टेन डेज पहले आप टेन ईयर्स ले लें, उठा लें, एक दिन में एक साल का पेपर यानी पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों आप दें। और यदि देते हैं तो उन सभी को देते वक्त ध्यान ये रखें कि जो भी क्वेश्चंस हमने सॉल्व किया 150 मिनट्स में 120 क्वेश्चंस, उसमें से कितने सही हैं और कितने गलत हैं। ध्यान ये रखें कि गलत कम से कम हो, सही ज़्यादा हो। यदि सही नहीं होता है तो घबराएं नहीं, बट गलत ना करें, क्योंकि नेगेटिव मार्क्स तो ऐसा कुछ ना करें जिससे कि आपको और लॉस हो उल्टा। आप एक छोटा सा एडवाइस मेरा माने, जब आप पहला मॉक बनाएंगे, सॉरी पहला प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बनाएंगे तो आपसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा कम बनेगा, बट बिल्कुल ना घबराएं। आप 120 क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखें, एक्सप्लेनेशन देखें कि इन्होंने बनाया कैसे था। जब वो कंप्लीट हो जाए फिर आप दूसरा टेस्ट दीजिए, दूसरे टेस्ट देंगे उसमें भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा आपको, तो वही सेम कीजिए, एक एक प्रॉब्लम देखिए आप और उसके एक्सप्लेनेशन देखें। यदि ऐसा पाँच दिन करते हैं यानी सात से आठ टेस्ट करते हैं, ठीक है, तो यकीनन मानिए कि नेक्स्ट आपको जो दसवीं छठा दिन होगा, सातवां दिन होगा, उसमें आप सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो बिल्कुल सिमिलर होता है और ये नहीं कि पैटर्न बिल्कुल डिफरेंट होता है, पैटर्न फॉलो करता है। तो उस पैटर्न की प्रैक्टिस आप अच्छे से कर चुके हैं पाँच छः दिन और आपके लिए ये बेटर रहेगा। तो आप पैटर्न को फॉलो करें और आराम से पाँच छः दिन प्रॉब्लम फेस करें, ज़रा भी ना घबराएं, बट एक एक प्रॉब्लम ज़रूर करें। यदि आप प्रॉब्लम नहीं करेंगे तो आपका जो एग्जाम में पूछे गए पैटर्न के क्वेश्चंस हैं वो समझ में नहीं आएगा, तो आप आगे सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो आप प्रीवियस ईयर की कंटिन्यू प्रैक्टिस करें और एक एक प्रॉब्लम के साथ करें। यदि ऐसा करते हैं तो मुझे यकीन है कि NDA के जो एग्ज़ाम 19 अप्रैल को होने वाला है उसमें आपको एसएसबी के लिए ज़रूर बुलाया जाएगा। और एसएसबी जब जाते हैं तो एसएसबी की बात करेंगे हम लोग, पहले रिटर्न निकालिए फिर हम एसएसबी की बात करेंगे। Okay, thank you.